एक सवाल जो mysql से अक्सर पूछा जाता है कि सर जैसे python में comment लगाते हैं वैसे mysql में comment कैसे लगा जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी चीज़े लिखी हुई है अब यहाँ पर select के मगल में अगर आपको comment लगाना है तो आप hash लगा करके लिखते हैं here we are using select command तो यह इस तरीके से लिख दिया हमने और अब अगर से पहले हम इस database को select करेंगे और यहाँ से show databases कर लेंगे अब हमारे database का नाम है student D तो इसको यहाँ से इस तरीके से कर लेंगे ठीक है तो यह दोनों चल गया अब हमको table show कराना है तो show tables लिखते हैं इसके लिए यह तो पता ही है आपको तो यहाँ पर सारी tables show हो जाएंगी ठीक है फिन अब हमको जो है इसी table को जो जिसका नाम की student B है इसी table को जो है select करना है तो यहाँ से आप देख सकते है select use किया गया है यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं कि यह select use किया गया है तो हम यहाँ पर हमने आपके comment भी लगा रखता है आप तो देखी रहे हैं अगर मैं इस line को इस तरीके से select करता हूं इस तरीके से चला देता तो आप देखेंगे कि सब कुछ डिस्प्ले हो जाएगा यानि Python में जैसे comment लगा जाता है वैसे यहाँ पर भी लगा सकते हैं और अब इसको हम चलाते हैं तो यहां पर भी दो बात कर देते हैं इस तरीके से अब इसको चलाते हैं हम तो देखेंगे यह देखा तो यहां पर यह इस तरीके से भी आप कमेंट लिख पाते हैं ठीक है तो यह दोनों तरीके हैं कमेंट लिखने के उमीद करता हूं बात समझ म आज होगी कि comment कैसे लिखा लिए ठीक है एक और तरीका हो सकता है comment लिखने का यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर अगर मैं इसे हटा देता हूँ और दो बार यह slash लगा देता हूँ और यहाँ पर कुछ भी लिख देता हूँ जैसे माले जिए मैं अपना नामे लिग देता हूँ तो क्या ये प्रेंटिंग में आएगा तो ये भी एक सवाल है तो यहां पर देख सकते हैं इस तरीके से भी आप कमेंट लगा सकते हैं यहां पर ये बाखी कमेंट नहीं प्रेंट हो रहा है हमारा ठीक है तो कमेंट लगाने के अलग-अलग तरीके हो सकते है ठीक है न? I hope कि आपको बात समझ में आ गई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजेगा साथ ही सच चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलेगा Thank you for watching this video